विद्यार्थी मित्रों eleventh static chapter number eight फलन के अंदर आज अपने सीखेंगे सेक्शन डी के सवाल। तो चलिए पहले सवाल के अंदर आपको क्या दिया है? तो ए बराबर आपको दिया है दस, बीस और तीस, बी बराबर दिया है अठारह, अड़तालीस, अट्ठानवे, एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अड़तालीस और एफ़ एक्स बराबर आपको दिया है फाइव एक्स माइनस टू। आपको ज्ञात क्या करना है? इस सवाल के अंदर आपको प्रदेश, सप्रदेश और विस्तार ज्ञात करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपने ज्ञात करते हैं प्रदेश। तो प्रदेश बराबर होता है डी एफ़। तो डी एफ़ यानी ए बराबर आपको दिया है दस, बीस, तीस, तो उसको प्रदेश कहेंगे। तो यहाँ प्रदेश बराबर मिल गया आपको टेन, ट्वेंटी और थर्टी। क्लियर? सप्रदेश आपको दिया हुआ है वो भी, तो सप्रदेश बी बराबर दिया कितना? अठारह, अड़तालीस, अट्ठानवे, एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अड़तालीस। क्लियर? अब आपको ज्ञात क्या करना है? विस्तार यानी आर एफ़ ज्ञात करना है। तो आर एफ़ ज्ञात करने के लिए आपके पास जो फ़ंक्शन है एफ़ एक्स है, उसके अंदर अपने प्रदेश की कीमत रखेंगे। तो एफ़ एक्स बराबर आपको कितना दिया है? फाइव एक्स माइनस टू, और तो एक्स बराबर अपने लेंगे कितना? टेन, ट्वेंटी और थर्टी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्स बराबर लेते हैं कितना? टेन। तो एफ टेन बराबर फाइव टेन माइनस टू, तो ये आया टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, फिफ्टी माइनस टू, तो ये मिला कितना? Forty eight. ओके, एक्स बराबर अभी कितना लेंगे? बीस। तो एफ ट्वेंटी यहाँ रखेंगे फाइव ट्वेंटी माइनस कितना? टू, तो ट्वेंटी फाइव का कितना हुआ? हंड्रेड माइनस टू, तो ये कितना आया? नाइन्टी एट। अब x बराबर कितना लेंगे? थर्टी। तो x बराबर लेते हैं कितना? थर्टी। तो F thirty five thirty minus कितना? टू, थर्टी फाइव का कितना हुआ? वन फिफ्टी माइनस टू, तो ये आया वन फोर्टी एट। ओके, तो जब भी आपको विस्तार ज्ञात करना हो तो प्रदेश की कीमत आपको क्या करनी पड़ेगी? फ़ंक्शन के अंदर रखनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आपको फ़ंक्शन मिला आर एफ बराबर लिख देंगे अपने कितना? फोर्टी एट, नाइन्टी एट और वन फोर्टी एट। तो इस प्रकार आप प्रदेश, सप्रदेश और विस्तार ज्ञात कर सकते हैं। चलिए चलते हैं दूसरे सवाल के अंदर। दूसरे सवाल के अंदर आपको क्या दिया हुआ है?
यहाँ पे p बराबर दिया है minus one upon two, one one upon two, three upon two और q बराबर दिया है माइनस वन अपॉन फाइव, यहाँ दिया है वन वन बाय थ्री और थ्री और एफ़ एक्स बराबर दिया है x upon two minus x और आपको प्रदेश, सप्रदेश और विस्तार ज्ञात करना है। तो यहाँ पे भी आपको प्रदेश, सप्रदेश और विस्तार ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अपने प्रदेश ज्ञात करते हैं। तो प्रदेश यानी पी की कीमत अपने रखेंगे तो डी एफ बराबर लिखेंगे कितना, minus one upon two, one, one upon two और थ्री अपॉन टू। सप्रदेश दिया हुआ है क्यू, सप्रदेश बराबर लिखेंगे कितना दिया है, minus one upon five, one, one upon three और कितना थ्री। क्लियर। अब आपको क्या करना है, विस्तार ज्ञात करना है। तो विस्तार ज्ञात करने के लिए जो फंक्शन है उसके अंदर अपने क्या करेंगे, प्रदेश की कीमत रखेंगे। तो कीमत रखने के लिए आपको फंक्शन क्या है, एफ एक्स बराबर x upon two minus x. तो एक्स बराबर कितना रखेंगे, minus one upon two, one, one upon two और थ्री अपॉन टू। क्लियर। तो चलिए रखकर देखते हैं। सबसे पहले x बराबर कितना लेते हैं, माइनस वन अपॉन टू। तो जहाँ x है वहाँ पर कितना रखेंगे, माइनस वन अपॉन टू। तो f minus one upon two बराबर x यहाँ पे रखेंगे कितना, x के बदले कितना रखेंगे, माइनस वन अपॉन टू। और यहाँ टू माइनस एक्स है तो two minus minus one upon कितना रखेंगे, टू। क्लियर। अब इसको सॉल्व करेंगे अपने। तो यहाँ ऊपर तो माइनस वन अपॉन टू का माइनस वन अपॉन टू ही रहेगा, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो टू प्लस कितना हो गया, वन अपॉन टू। तो यहाँ पे माइनस वन अपॉन टू का वन अपॉन टू। अब आप गुणा कर दीजिए, दो दूनी कितना हुआ चार, चार और एक कितना पाँच, तो ये आया कितना पाँच बटे कितना आया दो, कितना आया पाँच बटे दो। अब इसको काट सकते हैं आप, दो से दो कट गया तो यहाँ बचा कितना minus one upon five. That's the value of f minus one upon two. Clear. अब x बराबर कितना लेंगे, वन, तो f वन यहाँ पे करेंगे वन, टू माइनस कितना वन, तो वन अपॉन कितना आया वन, यानी यहाँ कीमत मिली कितनी वन। तो ये मिल गया आपको एफ वन। अब x के बदले कितना रखना है, वन अपॉन टू। तो चलिए x के बदले रखते हैं वन अपॉन टू, तो x बराबर वन अपॉन टू, तो मिलेगा एफ वन अपॉन टू बराबर आपके पास फंक्शन क्या है x, x के बदले कितना रखेंगे वन अपॉन टू, नीचे टू माइनस एक्स यानी टू माइनस कितना करेंगे? वन अपॉन टू। अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो वन अपॉन टू का one upon two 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 का कितना हुआ? फोर। फोर माइनस कितना करेंगे? वन, यानी कितना आया? Three three divided by two. तो टू से टू कट गया तो ये कितना आया? One upon three. क्लियर? ये कैसे कटता है वो देखना हो तो वन अपॉन टू ऊपर है, नीचे वाले को उल्टा कर देना है, थ्री अपॉन टू है तो टू अपॉन कितना हो गया? थ्री, टू से टू कट गया तो ये आया वन अपॉन थ्री। ओके, ऐसे भी आप कर सकते हो। अब x बराबर कितना लेंगे अपने? X बराबर लेंगे कितना? थ्री अपॉन टू। तो चलिए x बराबर लेते हैं कितना? थ्री अपॉन टू, यानी f थ्री अपॉन टू मिलेगा बराबर x के बदले क्या रखेंगे? थ्री अपॉन टू का three upon two upon two minus x, यानी टू माइनस कितना करेंगे? थ्री अपॉन टू। तो ऊपर थ्री अपॉन टू का थ्री अपॉन टू ही रहेगा। अब यहाँ गुणा करेंगे, दो दूनी कितना हुआ? चार, चार में से तीन गया तो कितना बचा? एक, एक बटे कितना आया? दो। अब काट दो, दो से दो कट गया तो ये आया थ्री अपॉन वन, यानी कितना? Three. That's the value of f three upon two. Okay, मिल गया। तो इस प्रकार आप विस्तार ज्ञात कर लिया तो आप लिख देंगे अपने आर एफ बराबर, पहले कितना मिला था आपको? माइनस वन अपॉन कितना? फाइव। फिर कितना मिला था? वन, वन अपॉन टू लिया तो कितना मिला? वन अपॉन थ्री, और थ्री अपॉन टू लिया तो कितना मिला? थ्री। तो इस प्रकार आप विस्तार ज्ञात कर सकते हैं। क्लियर? तो सिंपल सा नियम है, जब भी आपको विस्तार ज्ञात करना हो तो उस समय आपके पास जो फंक्शन है, फलन है, उसके अंदर आपको प्रदेश की क्या करनी है, कीमत रखनी है। चलिए सवाल नंबर तीन पे चलते हैं अपने। तीसरे सवाल के अंदर आपको क्या दिया हुआ है? एफ एक्स बराबर दिया है वन अपॉन एक्स, ब्रैकेट में दिया है one plus one upon x और ब्रैकेट के बाद दिया है माइनस वन। आपको f minus one, f minus two और एफ वन अपॉन टू की क्या करनी है, कीमत ज्ञात करनी है। तो बिल्कुल इजी सवाल है। तो x के बदले एक बार कितना लेना है? माइनस वन, एक बार कितना लेना है? माइनस टू, और एक बार लेना है वन अपॉन टू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले x बराबर ले लेते हैं कितना? माइनस वन। ध्यान से देखिएगा, ये फंक्शन है आपके पास, तो वन x के बदले कितना रखा? माइनस वन, वापस वन प्लस वन, x के बदले कितना रखेंगे? माइनस वन। अब x बराबर कितना लेंगे अपने, तो x बराबर लेंगे कितना? माइनस टू। तो जहाँ पर x है वहाँ पर कितना रखेंगे? माइनस टू। तो ये मिलेगा आपको f माइनस टू बराबर वन अपॉन एक्स के बदले कितना रखेंगे? Minus two, one plus one upon x के बदले कितना रखा? माइनस टू। तो ये हो गया माइनस वन। क्लियर? तो अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे इसको, तो वन अपॉन ये कितना है? माइनस टू। अंदर अंदर का सॉल्यूशन करेंगे, माइनस टू इंटू कितना करेंगे? वन, तो ये हो गया माइनस टू प्लस वन और अपॉन में कितना? माइनस टू और ब्रैकेट के बाहर कितना है? माइनस वन। अब सॉल्व करेंगे इसको तो माइनस वन अपॉन टू का माइनस वन अपॉन टू, ये कितना हो गया? माइनस टू प्लस वन, तो ये हो गया कितना? माइनस वन अपॉन कितना? माइनस टू, यहाँ पे कितना आएगा? माइनस वन। क्लियर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो वन अपॉन टू, ये माइनस में है तो यहाँ रख देते हैं माइनस वन अपॉन टू, ये प्लस में हो गया वन अपॉन टू और यहाँ पे कितना है? माइनस वन। चलिए इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ लसा आ जाएगा, दो और दो का कितना आ जाएगा यहाँ पर? चार, कितना हो गया? चार। इसको सॉल्व कर दें तो यहाँ करेंगे तो ये कितना, तो one minus one upon two into कितना करेंगे? वन अपॉन टू, तो ये आया माइनस वन अपॉन कितना? फोर और माइनस वन का माइनस वन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस वन का माइनस वन रखेंगे, फोर इंटू वन किया और ये माइनस में तो माइनस कितना हो गया? फोर अपॉन कितना है? फोर, तो माइनस वन माइनस फोर ये कितना हो गया? माइनस फाइव अपॉन कितना? फोर। क्लियर। एक बार वापस देख लीजिए, वन अपॉन एक्स यानी एक्स के बदले रखा minus two, one plus one upon x यानी माइनस टू, माइनस वन का माइनस वन, इसका सॉल्व किया माइनस वन अपॉन टू का माइनस वन अपॉन टू रख दिया, पहले अंदर का गुणा किया, माइनस टू इंटू वन किया तो माइनस टू और प्लस वन का प्लस वन अपॉन कितना? माइनस टू। अब माइनस टू प्लस वन किया तो ये कितना आया? Minus one, minus one upon minus two, तो ये वन अपॉन टू हो गया। अब इसका गुणा किया तो वन इंटू वन यानी वन इंटू इंटू टू यानी फोर, माइनस की निशानी है तो यहाँ पे माइनस रख दिया और माइनस वन तो है ही है। अब गुणा कर दिया तो माइनस वन का minus one, four into one किया तो माइनस फोर अपॉन फोर यानी माइनस फाइव अपॉन फोर। अब एक्स बराबर कितना लेंगे अपने? वन अपॉन टू, तो चलिए एक्स बराबर लेते हैं कितना? वन अपॉन टू, तो ये मिलेगा क्या? एफ वन अपॉन टू बराबर one upon one upon two, one plus one, यहाँ पे भी आएगा वन अपॉन टू और माइनस वन का माइनस वन। अब इसको सॉल्व करते हैं अपने, तो ये वन से वन का हो गया, तो ये हो गया कितना? टू अपॉन कितना हो गया? वन। ऊपर का ऊपर गुणाकार किया तो टू अपॉन वन हुआ, अंदर अंदर का गुणाकार कर देते हैं अपने, तो वन प्लस ये कितना हो गया? टू अपॉन वन माइनस कितना? वन। क्लियर। अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो टू अपॉन वन यानी कितना हो गया? टू, राइट। अब यहाँ गुणा करो, वन इंटू वन किया तो वन, वन प्लस टू यानी थ्री, थ्री अपॉन कितना आया? वन, यानी ये कितना हो गया? थ्री माइनस कितना? वन, तो थ्री टू ज़ा कितना? सिक्स, सिक्स माइनस वन किया तो ये वैल्यू कितनी मिली? फाइव। ओके, तो इस प्रकार x के बदले आप माइनस वन, माइनस टू और वन अपॉन टू रखेंगे। जब भी आप कीमत रखें तो खास ध्यान रखें, प्लस माइनस का खास ध्यान रखें, गुणाकार करना हो तो उस समय खास ध्यान रखें किससे क्या करना है, तो कुछ भी प्रॉब्लम होगी नहीं। चलिए सवाल नंबर चार करते हैं। तो यहाँ पे आपको एफ एक्स बराबर क्या दिया है? फोर एक्स माइनस थ्री और विस्तार दिया हुआ है, आर एफ दिया है कितना? नाइन, थर्टीन, सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव, और आपको ज्ञात क्या करना है? डी एफ ज्ञात करना है, यानी प्रदेश ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? प्रदेश। तो चलिए एफ एक्स बराबर आपको कितना दिया है? Four x minus three, right. अब एक्स की वैल्यू आपके पास में क्या करनी है, ज्ञात करनी है कि एक्स बराबर क्या आएगा। एफ एक्स है यानी आर एफ आपको ऑलरेडी दिया हुआ है, तो यहाँ पे रख देंगे कितना? नाइन बराबर फोर एक्स माइनस कितना? थ्री। अब इसको अपने क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ये माइनस में इस तरफ आ जाएगा तो क्या हो जाएगा? प्लस, तो फोर एक्स बराबर कितना आया? नाइन प्लस कितना आया? थ्री, तो फोर एक्स बराबर हो गया कितना? ट्वेल्व, तो एक्स बराबर आया कितना? ट्वेल्व डिवाइडेड बाय फोर, तो वैल्यू आई एक्स की कितनी? थ्री। ये पहली कीमत मिली, एक्स बराबर कितना मिला? तीन। अब आप क्या करेंगे, एफ एक्स के बदले कितना रखेंगे? थर्टीन। तो चलिए यहाँ रखते हैं थर्टीन बराबर फोर एक्स माइनस कितना? थ्री, फिर माइनस इस तरफ आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ये थर्टीन प्लस कितना हो गया? थ्री बराबर कितना? Four x, thirteen plus three यानी सिक्सटीन बराबर कितना? फोर एक्स, तो एक्स बराबर हुआ सिक्सटीन डिवाइडेड बाय फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी मिली? फोर। तो एक्स बराबर कितना मिल गया? चार। अब अपने आर एफ बराबर कितना लेंगे? सेवनटीन। तो चलिए सेवनटीन बराबर फोर एक्स माइनस कितना करेंगे? थ्री, वापस ये माइनस इस तरफ आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो सेवनटीन प्लस थ्री बराबर कितना? फोर एक्स, तो ये आया ट्वेंटी बराबर कितना? फोर एक्स, तो एक्स बराबर आया ट्वेंटी डिवाइडेड बाय फोर, तो एक्स बराबर मिला कितना? फाइव। तो एक्स की वैल्यू मिली। अब अपने आर एफ बराबर कितना लेंगे? ट्वेंटी फाइव। तो चलिए ट्वेंटी फाइव लेते हैं, तो ट्वेंटी फाइव बराबर फोर एक्स माइनस कितना? थर्टीन, ये माइनस है इस तरफ आएगा तो वापस क्या हो जाएगा? प्लस ट्वेंटी फाइव प्लस कितना किया? थ्री बराबर कितना? फोर एक्स, तो ये आया ट्वेंटी एट, यहाँ पे कितना आया? फोर एक्स, तो एक्स बराबर कितना मिला? Twenty eight divided by four, तो एक्स बराबर सात चौक अट्ठाईस यानी कितना मिला? सेवन।
ओके, तो आपको इस प्रकार प्रदेश की कीमत मिल गई। तो अपने लिख सकते हैं डी एफ बराबर आपको क्या मिला, डी एफ बराबर, तो पहली कीमत कितनी मिली थ्री, फिर कितना मिला फोर, फिर फाइव और फिर सेवन। ओके, तो जिस प्रकार आपके पास में प्रदेश होता है तो आप विस्तार ज्ञात करते हो, तो आप विस्तार है तो विस्तार के ऊपर से प्रदेश भी ज्ञात कर सकते हैं। चलिए एक और सवाल देखते हैं, लास्ट सवाल, सवाल नंबर पाँच। पांचवें सवाल के अंदर आपको क्या दिया है, एफ एक्स बराबर two x square minus five x plus four, और यहाँ पर आपको दिया है कि f three x minus three f x plus five बराबर जीरो होता है कि नहीं होता है, ये क्या करना है आपको साबित करना है। तो यहाँ पर x के बदले कितना रखना है आपको थ्री एक्स, कितना रखना है थ्री एक्स रखना है, क्योंकि f कितना दिया है थ्री एक्स, यहाँ थ्री का थ्री एफ एक्स की वैल्यू रखनी है आपको और प्लस फाइव का प्लस फाइव। तो चलिए सबसे पहले अपने एफ थ्री एक्स ज्ञात कर लेते हैं, यानी एक्स बराबर कितना लेते हैं थ्री एक्स। तो चलिए एफ थ्री एक्स बराबर टू एक्स के बदले कितना रखेंगे थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स के बदले कितना रखेंगे थ्री एक्स प्लस फोर का प्लस फोर। अब इसको क्या करेंगे अपने सॉल्व करेंगे, तो टू थ्री एक्स का स्क्वायर किया तो ये कितना हो गया नाइन एक्स स्क्वायर माइनस कितना फिफ्टीन एक्स प्लस कितना फोर। अब इसको सॉल्व करो तो ये कितना हो गया eighteen x square minus fifteen x plus कितना मिला फोर। ये आपको मिला एफ थ्री एक्स। अब इसके अंदर अपने क्या करते हैं वैल्यू रख देते हैं, या फिर थ्री एफ एक्स भी अपने ज्ञात कर लेते हैं। तो चलिए थ्री एफ एक्स भी ज्ञात कर लेते हैं। तो थ्री एफ एक्स के बदले कितना रखेंगे two x square minus five x plus कितना है फोर। एफ एक्स के बदले तो दिया हुआ ही आपको। अब गुणा कर दीजिए तो ये हो गया six x square minus fifteen x plus कितना ट्वेल्व। ओके, अब आप इसके अंदर रकम रख सकते हैं, तो f three x minus three f x plus कितना है फाइव बराबर क्या साबित करना है जीरो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो एफ थ्री एक्स के बदले क्या रखेंगे eighteen x square minus fifteen x plus कितना four minus three f x के बदले कितना रखेंगे अपने six x square, six x square minus fifteen x plus कितना किया ट्वेल्व और प्लस फाइव बराबर कितना है ज़ीरो। ओके, चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। तो eighteen x square minus fifteen x plus four, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा, तो ये हो गया minus six x square plus कितना हो गया फिफ्टीन एक्स माइनस कितना ट्वेल्व प्लस फाइव बराबर कितना ज़ीरो। अब यहाँ देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे एटीन एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर है, तो एटीन एक्स स्क्वायर में से सिक्स स्क्वायर क्या करेंगे माइनस करेंगे, प्लस माइनस है इसके लिए, तो यहाँ बचा क्या ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब यहाँ माइनस फिफ्टीन एक्स है, राइट, और यहाँ पर क्या है प्लस फिफ्टीन एक्स है, तो माइनस प्लस क्या किया कट गया, उसके बाद में यहाँ कितना है? फोर, यहाँ कितना है? फाइव, तो फाइव प्लस फोर कितना हो गया? नाइन, नाइन माइनस कितना करना है? ट्वेल्व, तो क्या बचेगा? माइनस थ्री बराबर कितना है? ज़ीरो, बराबर कितना लेंगे? ज़ीरो। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर बराबर मिलेगा आपको क्या? थ्री अपॉन कितना? ट्वेल्व, यानी अपने रख सकते हैं वन अपॉन कितना? फोर, तो एक्स बराबर मिला plus minus one upon two, तो एक्स बराबर कितना मिला? Plus one upon plus minus one upon two. इस, इस प्रकार एक्स की वैल्यू अपने ज्ञात की, ओके, बराबर जीरो रखकर, ओके। तो इस प्रकार आप सवाल नंबर पाँच भी कर सकते हो। होप्स हो कि आपको स्वाध्याय आठ के ये सेक्शन डी के पांचों पांच सवाल समझ में आ चुके होंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।